बिहार बजट लिखने ला समी तुम टेस्ट वहाँ पर भेजते हैं कुछ तो उसको लिखना चाहिए बिहार बजट लिखो खेर नहीं सर दो लाख अठारा हजार यह कब का डटा होगा इसी साल का होगा कहां ठीक है जिसमें देंगे इसमें उसी का होगा इस साल का देंगें उसी का होगा ठेक जैसे 21 22 का है 12 20 का ही होगा यहां लिखनो कि इसी साब का 19 21 21 lawis जा परपो लेखे प्रक ब्ह बजते हैं वहीं थे पोँछें थें बजाट में ऑप पर गयाल बजट में क्या बवोट रहे को इसी साल का कि इस बार का कितना का बज़र्ट है कितना करोर का बताओ तुलोग पर हो ना दू लाख सेंटी से बोल दिये हैं कई बार बोले हैं छो से एकानमे पॉइंट वन नैन करोर कर त्राज कोंशिय घाटा अनुमानीत तो राज कोंशिय घाटा अनुमानीत है जी इस और अनुमाने लगा हुए ना कि इस वजय से अनुमानित लिखते हैं वो सवह मी क्या लिखे थे पुरा जो उसको आ गिया था वो लिखे थे ठेक तो अभी राजकोश्य घाटा अनुमानित लिखना अनुमानित आईसे पूछेगा एकजाम में एक एक वर्ड एक एक सिंटेंस किलियर करके जाना है ठेक ऐसे होता कहा कि बिहार में तो निगेटिव मार्ट है नहीं जो आया पकर के उसको रगे दिया अच्छ ठीक है यह वला है कि यहीं है राजकोश्य घाटा यहीं फिस्कल डेफिसिट इसको करवाए हुए है ठेक इसको करवाए हुए फिस्कल डेफिसिट जो है अनुमानित यह करवाए हुए है तो 2.97 परसेंट तो 2.97 परसेंट उसका निकालोगे जीएस डीपी का है 2021 वाला का निकालोगे तो क्या होगा देखो यह जो मेरा है यहाँ पर 22,000 पानसो यहार करूर है यही है जीएस डीपी जो है ना करेंट वाला बताया है ना बजट में कि कितना है याद नहीं है करेंट वाला का अ चलो यहाँ पर 3.47 कम से कब देखो जो लिखाते हैं बोर्ट पर उयाद कर लें है जो डाटा लिखाते हैं तो कम से कम मैचिंग तो करके अच्छा यहां सर बोले हैं तो 3.47 परसेंट इसका क्या होगा 22,885.110 करोर है यही है चलो एक बिर्धिधर तो लिखा ही नहीं इसको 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 इसका था 10.2 के आसपास था तो इसको छोड़ दो अभी नहीं लिखा है जिसको हम बोले थे कि जिसको उतारने के लिए दिये थे इंगलिस में लिखके यह क्या किया है कि जो इसे ही लिखा ही नहीं अकेले अब बहुत सरा काम एक दिन कर लिए हैं आज चलो यहाँ पर है 9.7 परसेंट यहाँ पर इसका डाटा दिया है 9.7 परसेंट रहने वाला क्या अनुमान तो 9.7 परसेंट अनुमानित है विर्धी दर क्या अनुमानित ही होगा सव इसमें अनुमानित लिखना देखो सब अनुमानित लिखना क्यों क्यों कि यह बज़ट है तो अनुमानित ही कोई planning बनाते हूँ कि पिकनिक पर जाना है तो उसका तो बनाते हो ना तो पर धेखिश ठीक है यह निया इतना लगेगा अब वहाँ पर क्या हुआ गया वहाँ पर कुछ घटी है ठेक तो क्या करोगे खाना बनाना तो छोड़ नहीं दोगे कुछ नो कुछ तो लाओगे तो यहीं सब होता है कि चलो अनमानित है यह हो सकता है कि आगे जाकर बदल जाए लेकिन अब ही तक यह है दखो अब जो इसको हमको पहले लिखना था ठेक GSDP जो है करेंट वाला में अब दखो बजट में क्या आगा इसी यहार काईगा अरे इसी यहार काईगा ना बजट में क्या बोले हैं पर लिखिया है 21 वीस एकिस बैस कितना सात लाख यह हम लिखा चुके हैं सात लाख संताबन हजार देख़ो यह अपने कॉपी में देखले ना ठेक में करोर है करोर रूपीज है ठेक इसको देखना अपने कॉपी में बाइक करके देखो रुको यह सर्षाट लाग संटामां हजार जीरो चलो दिया समय तुम नहीं सर रागनी रागनी यह सब्सक्राइब कल छोड़ दी दिखलास क्या तुरागनी तरफ पल संड़े था कल नहीं पर्सों पर्सों जोड़ दी थी क्या नहीं सर्कें देखो 7,45,000 हम क्या बोले थे कि घट गया है याद है कि हम बोले थे कि घट गया है यह 45,310 कुरोर तो GSDP मेरा घट गया है तो इसलिए देखो GSDP इतना घट ने कब आपजूद भी इसका अगर 3.47% क्योंकि GSDP जो जितना है यह देखो इसका 3.47% जो 22,000 कितना है 888 कुरोट इससे ज्यादा होगे क्या था इसका 3% के आसपास है यानि 7.57,000 कुरोगत फिर भी उसी के बरावर लगवाग देख लो रुप्या में तो वहीं है लगवाग लगवाग ठेक ना आप देखो डाटा आगे बताते हैं राजसु बजट राजसु बजट का क्या होता है रिवेन्यू बजट ना क्या कि छोड़ो इसको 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 किलियर ने करेंगे यह आने वला तो है नहीं फिर वी यह यह चीज दुनों फिसकल डिफिसीट आ यह वला जो हम ब्रावर कराते हैं कि यह चीज यह यह बजट अनुमांद कम-श्कम यह होना चाहिए ठीक है वहाँ पर छाटने के लिए दिक् अब जो है सिक्षा के छेत्रे में सबसे ज़्यादा खर्चा है तो अब यह बिभिन छेत्रों में सबसे ज़्यादा वय वाला तो यहां लिखो सिक्षा अब क्या लिखते हैं छेत्र लिखते हैं अब वय लिखते हैं तो इस जो है खर्च जो खर्च हम करने वाले हैं तो इस में लिखते हैं तो यहां पर लिखो शिक्षा लिखेंगे उस साइड भी शिक्षे लिखेंगे यहीं लिख लूँ यहां शिक्षा सोरी इसको शिक्षा यहां लिखो खर्च भी यहां लिखो इसमें टाइम बहुत लगता है इसको लिखाने में, देख रहे हैं न कितना किस तरह से हो रहा है, यहां पर इसको याद रख लेना है, इसका गरामिन विकास, सरक, स्वास्त, उर्जा, किरसी के लिए 3.7% का सपास है, दोखो इसमें क्या का चीज़ है, तो यह तो इसका हुआ ज्यादा इसलिए हम इस सब्ची को निगलेट कर दिये हैं, यहां कि गरामिन विकास को रूलर डेवलप्मेंट हम लिखते हैं, इंगलिस में, ठेक, सरक का क्या हो गया है, सरक का क्या हो किरसी के लिए, जो दिया है, यहां पर 3.7% के देखो, अब यहां पर 3.7%, यहां 19% में इतना रूपया है, तो 3.7% में कितना लगवाओ इससे बहुत कम होगा, देख लो, 1% इसका निकाल लो, माल लो, इतना याद रहगा माल लो, तुमको अर्तिस हजार, पैंटिस इतना करोर आप तुमको दिमाग में बढ़ जाके यह तो 19 परसेंट के बराबर था किर्शी के लिए फूश जिया तो एक एक नियम सर ने निकाल लोगे नहीं निकाल पाओगे देखो सब्सक्राइब करना पड़ेगा एक कुष्चन को थोड़ा भूत पेन हिलाना है यहां 3.7 है मालो तो यह देखो 19 दूना आर्टीस हो गया लग वह लग जो है 19 दूना आर्टीस ही रखो यानिकी ऐसे रखो ठेक आगुना यह एक प्रॉक्स में हमको लगता है कि कितना हो गया लोग चार दुना आठ है निकिसाथ क्या सब्सक्राइब कर लेना इसको नहीं लिखना अभी ठेक इसी प्रकार से उसमें लिखो सिक्षा के लिए यह 22 परसें यह जो है 15 परसेंट के आसपास है गलत डाटा ले लिया है इसको कुछे करने दूँ कि यह तो सही है कि यहां तक लेकिन यह कि यह तो सही है सब्सक्राइब कर लेकिन यह सही है सब्सक्राइब कर लेकिन यह तो कि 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 यह कि यह कि यह कि यह कि कि जिद्ध का ना शीक्षा का सट ना सीक्षा का बोल रहा है ना यह बाइस थेश में अच्छा सीक्षा का देखो यहां पर दिया हुआ है अच्छा पर देखो सिक्षा के लिए यह इतना करूर है तो यह कैसे हो गया बैस परसंटी कैसे हो गया इसको छोड़ो इसको चोरो इसको हम अपडेट कराते हैं ठेक ना आज हम भेजेंगे इसको छोरो ठेक आगए चलते हैं इसको खाली रखो बॉक्स को खाली रखो ठेक उसका फिर भर आते हैं चलो आप इसके बाद ना इसके बाद इसी के नीचे में अपने में लिखो कि क्या-का चीज हम लिखा रहे हैं वो चीज लिखो बिंदू करके लिखना अब कितना बिंदू लिखोगी एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस पॉइंट नो दस पॉइंट लिखना है ठीक ना उसको याद कराने के लिखो आप दुखो लिखो तो राज में जीतना भी आइटीया है ठीक ना आप पॉलिटेकनिक कोलेज है उसको एक्सेलेंस के लिए जी कि अब ऑईटीयाइश काम पोरा लिखा रहे हैं एक्सेलेंस का नीचे में लिखो थेक इसके नीचे में लिखो सब ठो आज उसका फिर जब हम बाइस तेस का लिखाने लगए तो हम बोल देंगे कि बाइस तेस में इक कॉलम में लिखो यह समय दस पॉइंट लिखना है वन टू थरी फ़र के जो नोट है पॉइंट है इन नोट है मा लोग कहीं पूछ दिया तो इसी नोट में से आएगा कुश्च ठीक लिखो तो इटी और पॉलिटेकनिक के लिए कॉलेज को एक्सेलेंस क्या बनाएगा एक्सेलेंस लिखलो एक्सेलेंस एक्सेलेंस पीस बहुत अच्छा क्वलिटी का इंकरीज करेगा उसको ठीक अब देखो एक बजट में जो है पचीस हजार जो सेकेंडरी स्कूल जो पास करेगा अभी बाता बेटी उसका पचास हजार जो पास करेगा असना तक उस अब लिख लेना छात्वितिक रूप में छेक ना करेंगे तो मिल जाएगा मतलब ले ही लेना है अब तो नीटा बोले तुम क्या थे तुमको पैसा लेना है यह पीचे नहीं मिला तो मिले पीटी में तो मिली जागा अब तीसरा पॉइंट लिखना अब सभी गाव में शोलर एस्टीट लगवाने का एलान किये थे यह इनिकिस अभी गाव में शोलर एस्टीट के वेवस्था करने के लिए तो लिख लेना शोलर एनिक उसको क्या बलते हो हुए हिंदी में सोलर एस्टीट को सोलर एस्टीट लाइट को सौर उर्जा लैंप देदना सौर उर्जा लैंप अभी सब में लिख रहे हैं तो इसे मत समझ लेना सौर उर्जा लैंप देखो यह आज है तो पता चलेगा यह क्या है कब का बजट का है 22 वाला 22 वाला 22 यह का तो अभी लिखाना बाकिये है तो चलो और राजगीर में एक और एस्पोर्ट्स उन्वर्सिटी भी खुलेगा तीन नया मेडिकल कॉलेज भी खुलेगा ठेक सब बता रहे हैं सब लिख तीन नया मेडिकल कॉलेज 2021 22 वाला में लिखना तीन नया मेडिकल कॉलेज राजगीर में एक एस्पोर्ट्स उन्वर्सिटी ठेक अज जितना भी खुला में सौच करता है वो सभी जी लोको ओडिया फ्री करने का ये संकल्प लिया थे हुआ नहीं नहोगा ठेक लोग सुधरने वाला तो है नहीं कि अधियर फुल्पम क्या होगा अरे ओपेंड फिकेस है नहीं कि खुला में पेखाना पसाब करना यह वला ओडिया अब यह भी ने जानते हो कि अभी तोटल राज फिरी होने वाला तो हमको लगता कि हाँ पोडिशा सर्वस आच्छा रुको उसको हम साच करते फिर क्या कि बिना देखे हुए अकन देखो बात है कि पड़ते भी है तो याद रहना भी तुचाहिए मालो अब पूरा नहीं हम अभी बोल देंगे तुम बोला है और इसा चेक कर लेंगे सब आदमी चेक कर लेना तो सिक्केम या तो और इसा सब दो कन्फ्यूज हो लें सिक्किम तो है कम से कम एक समझा कम से कम एक मेगा स्किल सेंटर खुलेगा सिक्षन संसां से दूर रहने वाले कारीगर को प्रसिक्षित करने के लिए जो भी बैक्ती परने लिखने में मतलब कभी स्कूल नहीं गया ऐसे ही रह गया गरीवी के कारण तो जिस वज़े से उसको अब मोडरेट करना परेगा फ्रस अनिकी यह क्या उसको बोलते हो मोडर्नाइज करना परेगा तो उसको क्या करेगा excellent company. अदमी के लिए तो हुआ नहीं लेकिन पॉसुकी के लिए सब्सक्राइब निता यह सब्सक्राइब कर दोर है हम मेगा स्किल सेंटर मेगा स्किल सेंटर है अब पसुओ के लिए डोर एस्टेप इलाज यानि कि उसके घर पर जो इलाज करने के वबस्था है डोर एस्टेप का मतलब क्या हुआ दोर मिस दर्वाजा ठेक ना जी घर मिस का हुआ हाँ देखिए कौन बोल नहीं हो अगल नग घर गर जाकर ँजो होता है इलाज पस्थान की अस्थापना तो यहां पर लिख लो गोवन्स बिकास अस्थान की अस्थापना और बहुं सरा चीज है लेकिन उतना जानकारी चीज नहीं पर हो किने तो बजटे परते रह जाओगे तो फिर क्या दिकत है चलो अब तो 2022-30 में लिख दो अरे 2022-30 में लिख लो इसके अलावार देखना भी नहीं है और 30-25 क्वेश्चन के वल सेट मार भेज देंगे ठीक अ सब वहाँ पर अपना रिविजन कर लेगा हम आंसर को ठीक ही करके भेज़ेंगे इस बार क्योंकि उसको पढ़ाएंगे नहीं ऐसे अब इस पर क्वेश्चन बना रहे हैं ठेक इस पर 30 क्वेश्चन जाएगा यह सरा बोले थे तीन दिन के भी पर अब लिख वह लिख वह रहे हैं उसमें से छाट के अगर होगा तो जो भी हमको लगया कि नहीं यह कुश्चन है कुछ-कुश्चन क्या होता है जो परहाए न इसमें से 70 परसेंट इसमें से रहेगा 30 परसेंट ऐसा लगेगा कि नहीं नहीं हमको और परना चाहिए चलो बर्स 2025 तक सभी 149 आइटी आए और 44 पॉलिटिकनिक इसका मतलब क्या हो गया कि 223 तक का मतलब कि जितना भी 149 वो आइटी आइ कॉलेज था चोबालिश गो पॉलिटिकनिक कॉलेज है समझे उसको क्या करना है ड्रोन टेकनोलोजी प्राकर्म सुरू किया जाएगा ठे प्राकर्म सुरू कि जाएगा इसको ना ईसको हिंदी में लिख भूआ हमको कहीं हमको लगता है कि यह फ्राकर्म है कि क्या है इसको चेक कर Намया पर ऐसे प्रा करम के लिखे नीचे लिख दो कि इसको चेक नहाई इसको एक और सर्च कर लो अर्लुक्ष मै क्या प्राकर्म है कि क्या है उसको थोड़ा सदेख लेना तो एक बार इसको ऐसे मारो यहां इसको फेरिफाय करना देखो करेंट फेर मैं हम तुम को क्या बोले कि एक जाम तक हमको फेरिफाय करते रहना है चीजों को खास करके अगला कोशन के चलते उगलत हो जागा इस नहीं रहता ना तो जो तुम आभी तो बोल रहें कि जो पर हैं वही कपर के जाते एक एक क्वेश्चन सेलेक्शन में रहता है लगती सब के लिए नहीं उतना लरकान सब के लिए बहुत मेहनत करना है अच्छा तो तुम देने जाती हो नहीं सब इस बार डालने हैं अच्छा तो तुम अधर कहां गार है उधर सब्च यूपी के अगल बगले क्या नहीं सर मैं तो बिहार की पटना से पटना से हो क्या नीट क्या नाम है यहां सही में उसमें अगर कर लोगी तो फिर हो जाएगा यससे आसान रहता है अब यूपी के असका कराइंगे करेंट का आई इसको लिखो, institute of petrochemical technology, लिख लो दूसरा point में, institute of petrochemical technology, अब हमसे तो लिखाएगा, इंग्लिस में ही, institute of petrochemical technology, ठीक, चलो, एक लिखो, बेगुसरा में, अब बेगुसरा का एक और नूज लेलो, इसको अलग से लिख लेना, बेगुसरा में, यूरिया का जो है, production, इस्टार्ट हो गया है, तो इसका वाद पहले भी होता होगा, लेकिन यहाँ नीम-coated यूरिया का हम बात कर रहे हैं, तो उसमें लिख लेना नूट में, बेगुसरा, अगर पूछ दे कि बेगुसरा का बिहार में, नीम-coated यूरिया कहां से production होता है, तो बेगुसरा लिखना, आंसर, बेगुसरा है, इसको सब आदमी साइड में लिख हो गया, पाकल धूर प्रोजेक्ट किस रिवर पे है, पाकल धूर प्रोजेक्ट किस रिवर पे है, बोलो, इसको पीन मार के रोप, नहीं, सर ये फर्स्ट बार सुने, पाकल धूर प्रोजेक्ट किस रिवर पे तु लोग ने पर ही हो, मुझे नहीं पता से, इसको फर्स्टे बार Rivaar River यह क्या कहते हैं मरुस उधार river पे है मरुस हुधार river जो है Chenow का Terubi Tree है ठीक न इसको लिख लो side में usta व्हां ध्यू stato अर जुछ जो किस पर हुआ है बता तो बंगलादेस और कॉन सा बिरिज बना है उस फैनी रिवर पे बना है और फैनी रिवर पे बना है ने रिवर है बताओ प्वाइन को इस छुब आप इस पे एक्सिर्थ्था कोस्चन है एक साइड में लिख लो अब आगे चलें इस पे बेगुस्राय का हो गया तो बताया नहीं मैंत्री ब्रीज बोले तो फैनी रिवर पे है फैनी रिवर पे इसको चेक करना लेकिन मैंत्री ये बिरीज है कि क्या है सब्सक्राइब बांगलादेश भारत होगा तो फैनी फैनी रिवर रिवर से याद आगया थे इसले पूछ लिए ठीक ना चलो आगे बढ़ते हैं बेगुसराय में इलेक्ट्रोनिक्स कलस्टर मेडिकल डिवाई क्या किते हैं अब बैतिया में ट्वाई कलस्टर अज देखो पहला ट्वाई कलस्टर वाला थाम को लगता है करनाटका में हुआ है और इसको याद रखना जो कि पृधान मंत्री जैसे हम लोग आयात करते हैं बहुत खिलोना उलाना का चीन से इसको रोकने के लिए सायद करनाटका में हम लोग बहुत वदा जो है चीनपटना त्वाया चीनपटनी या चीनपटना ट्वाय है कि यही सब याद आगा तो करनाटक में है यह हमको इतना याद है हमको लेकिन एक्जेक्ट नहीं याद है कि चीनपटना ट्वय है उसका जो नाम क्या है उसको थोड़ा से कर लेना कंफर्म करो क्या कि यह सब क्वेशन आएगा कभी भी तो फिर हाथ से निकल जाएगा इसको हम बेतिया में इसलिए ब पूड़ पार्क तो मोतिपूर में है अब प्लास्टिक पार्क गरोल में है अई गरोल हमें है हलो यह सब्सक्राइब करनाटके में है उसको याद है लेकिन यह प्रोग्राम का कुछ नाम था जो प्रोग्राम अगर पूछ देगा न तो उसके में दिमाग लगाने के जुरूबत नहीं है करनाटका क्योंकि वो पहला है और वो सब्सक्राइब निव जाए था जो फ्रंट प्रिस पर था तो उमको लगा कि यह बहुत बड़ा प्रिस आए अधे में टेकनीक क्या है अप का सहं मदोगी टेकनीक लिए हैं बोमेटनिक किससे इस से मधर बता हूँ लिए हम बोमवाई टेकनिक है क्या कि जानवरों के लिए जैसे टाइगर उगर के लिए होता है यह अफिरका से लिया है या चाहिए कोई बोश्वाना ही सब है उससे हमको लिए है यह टेकनिक यह मेजर करने के लिए अच्छा ठीक के बागो को जैसे हम लोग करते हैं न एंटी सी ये प्लास्टिक पार्क गरोल गरोल इसको चेप करो तो कहा हां गरोल अटक्स्टाइल पार्क एपुरेल पार्क प्रसे अफ्राल प्रेस्वंहर करते है अपरेल प्रस पर्क मिए कि इसने और क्या बता यह थोड़ते हैं तुषकू बलते हैं टेनल और एप्रेagn न मुझा, ऊपर अएप एपे रल पार्क यह कहां पर होगा इस जो है आभी क्या बोले कि जो बज़ाट में रहने सब चलता रहता है कि क्या है कुछ-कुछ का नाम बता थे ठीक है ठीक ना अभी तक कोई ऐसा किलियर नहीं है कि यहीं पर बना रहे हैं लेकिन यह हमको लगता है न सब कहीं बेतियामनों होगी इसको चेक करना तो नीता तुम्हानम है यह सर्ण नीता इसको चेक करना तो चलो जननायक करपूरी ठाकुर छात्राबास पटना और बैसाली में खोला जाएगा यह किलियर है जननायक क्या बता सर्ण जननायक करपूरी ठाकुर का नाम ने सुनी हो तुम्हार को हो ना तुम लोग यह सर्ण तुम्हार कहां से हो पश्मी चंपार तो दर्भंगे रुभंगे का था तो उध्रे का इस प्रस का आदमी तो जानता है उसको करपूरी ठाकुर को करपूरी ठाकुर मर गया ऐसे करपूरी ठाकुर बहुत बहुत दो ने पाते बिहार के सीयम में साध रहे हुए अब यहां पर पूछ देगा करपूरी ठाकुर का उपनाम क्या है तो जन्नायक इसको अब मालोग बीपिया सिंप्रीटियमें आ जाए इसका मतलत तुलों हिस्ट्री ने पढ़ती हो अच्छा यह बात बता हमको तव गांधी जी जो अहां धर्शाना सॉल्ट जो हुआ था वहां पर कौन सा मीडिया पर संथा जो कवर किया था उसका सब्सक्राइब को अधार करके था सब्सक्राइब को ये बीदर वैप मिलर सब्सक्राइब बता रहे हैं लगता है अलो था मिलार वेब मिलर कनफर्म हो था जी सर ठीक है देखो पूछेंगे तुलों से क्वेशन यहां तक हो गया कि छात्राबास कौन सा छात्राबास खुलेगा जन्नायक करपुरी ठाकर छात्राबास पटना और बैसाली में खुलेगा जो पहला था राजगीर में दूसरा बाका में आज तो उमको लगता है रेसम नहीं आई है तो बाका है यह यह हो गया चलो चाहँ नया रोप वे पहला तो राजगीर में दूसरा बाका में था आप नया हो जागा यह निकि टोटल कितना हो जागा तब च κाहिक कि एक पहले तो राजगीर में था रोप बोलत रहें कि राजगीर में था आप गा में गया वूट ची साध्य झाबिव पहले सका सब्सक्राइब के दो श्याटा उरका में dog के टब अ कि नए ते अग्म कुछ गाना अग्राजगीर जाते हैं और बोद गया जाते हैं और जहां पतना में रहते हैं आप अ आपका घ्राजगीर खाने हैं तो क्या खाती हों फुचका है अ आद्म है कि यहां हो गया चलो भाई बर्गर भी खा लिए थुड़ा सा पीजा भी खा लिए बस हो गया गुमना चलो इस छे नया रूप में हो गया गया कि डुग्रीश्वरी डुगी खटी परवत का पर भगवान बुद्ध फल्गु नदी में भगवान विश्नु की विशाल काई तो लिख दो फल्गु नदी में भगवान विश्नु की मुर्थी लगाई जाएगे जैसे लिख दो डुगीश्वरी परवत है भगवान बुद्ध फल्गु नदी में फल्गु नदी जानते हूं निरंजना नदी इसको इहीं बोलते हैं बुद्ध की देखो भगवान बुद्ध की फल्गु नदी में भगवान विश्नु की विशाल का परतिमाल लगाई जाएगे वहां गया में भी ठेक